बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel. आज lecture नंबर फाइव हमने पढ़ना है जी asisstant punjab police जो सिक्सटीन स्केल की जॉब अनाउंस हुई है पंजाब पुलिस में। सात अक्टूबर इसमें अप्लाई करने की आखिरी तारीख है। अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। हमने test preparation के सेशन का आगाज़ किया था तो मेरे कुछ मोबाइल का इशू बन गया था, जिसकी वजह से हम तकरीबन एक वीक जो है ना मेरे लेक्चर अपलोड नहीं हो सके थे, उसके लिए माजरत। अब मैंने जी अपना नया मोबाइल परचेज़ किया, पिछला सारा मोबाइल जो मेरा था वो जनाब हैंग हो गया था, फिर डेड हो गया, सारा डेटा भी मेरा ज़ाया हो गया था। तो काफ़ी मुश्किलात के बाद आज हमने दोबारा इसको स्टार्ट किया जी। तो lecture नंबर फाइव आज हम पढ़ेंगे जी। तो lecture नंबर फाइव में हमने पढ़ना है मैथमेटिक्स के हवाले से, आपको पता है हमने स्टार्ट किया था। तो मैथ का आज हमने बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है जी, ratio and proportion. Ratio and proportion के हवाले से आपको पता है कि हर पेपर में कोई ना कोई क्वेश्चन लाजमी बनना होता है। रेशियो एंड प्रोपोर्शन दो आपके सेपरेट सेपरेट टॉपिक्स हैं, दोनों टॉपिक्स में से एक एक क्वेश्चन आपका लाजमी आता है। बाज़ औक़ात दो दो क्वेश्चन मीन के चार क्वेश्चन भी बन जाते हैं, अगर चार ना बने तो दो तो लाजमी आने होते हैं। तो रेशियो एंड प्रोपोर्शन के हवाले से सबसे पहले आपने इनकी डेफिनेशन देखनी है। रेशियो की डेफिनेशन देखते हैं सबसे पहले जी। रेशो की डेफिनेशन है जी, ratio is use for comparing two quantities of same kind. ये सेम काइंड का लफ्ज जो ना यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि जनाब जो रेशो है ये दो सेम काइंड्स या दो डिफरेंट चीज़ों के दरमियान रेशो होती है। रेशो का असल में मतलब होता है निस्बत। रेशो का मतलब क्या होता है जी, निस्बत। जो निस्बत होती है ना जी, निस्बत निस्बत हमेशा दो एक जैसी चीज़ों के दरमियान मुवाजना होता है, कंपैरिजन होता है, दो मुख्तलिफ चीज़ों के दरमियान मुवाजना नहीं होता है। जैसे हमने आमतौर पे आ, आम फहम आपने देखा होगा, बच्चों को पूछते हैं क्वेश्चन के बताएं जी अकल बड़ी है कि भैंस, तो अकल और भैंस का आपस में कोई मुवाजना नहीं हो सकता, उनके दरमियान में कोई रेशो या निस्बत आप नहीं कर सकते। यूं ये क्वेश्चन ये गलत होता है, अकल बड़ी के बाद भैंस, ठीक है जी। तो ना अकल बड़ी है ना भैंस बड़ी है, दोनों का आपस में मुवाजना नहीं बनता है। दो सेम चीज़ें जो होता है, जो एक जैसी चीज़ें हैं, दो कंक्रीट चीज़ें हैं या दो एब्स्ट्रैक्ट चीज़ें हैं या दो जो भी चीज़ें हैं, दो सेम काइंड की चीज़ें होंगी तो उनके दरमियान हम मुवाजना कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं कि जनाब नौ बड़ा है कि दस बड़ा है, नौ बड़ा है कि दस, ये दोनों आपके पास नंबर हैं, आपने बताना दोनों में से बड़ा कौन सा, तो आपको पता ही आपके पास दस बड़ा है। अगर हम ये कहते हैं कि ए बड़ा है कि सिक्स बड़ा है, तो आप यहाँ पे ये जो ना ये मुवाजना नहीं कर सकते, यहाँ पे आप मुवाजना नहीं कर सकते, इनकी निस्बत नहीं बनती। तो दो एक जैसी चीज़ों के दरमियान जो रिलेशन होता है उसको हम कहते हैं जी निस्बत कहते हैं। ये आपका क्वेश्चन हो गया क्लियर। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन जो आपसे बनता है वो ये बनता है जी, ratio formula for two numbers A and B is expressed as A ratio B. इसको हम ऐसे एक्सप्रेस करते हैं, ए रेशो बी का मतलब होता है ए बटा बी। ए रेशो बी का मतलब क्या होता है जी, ए बटा बी इसका मतलब होता है, रेशो का मतलब होता है बटा। मींस के रेशो में जो आपका पहला नंबर होता है ना, पहला नंबर उसको आपने बटे के ऊपर लिखना होता है और जो दूसरा नंबर होता है उसको आपने बटे के नीचे लिखना होता है। ये आपके पास क्वेश्चन होता है कि आपको पता होना चाहिए कि जब हम रेशो को हम इसको जो ना बटे में कन्वर्ट करते हैं, इसको हम जो ना तो आप, आपने क्या करना होता है जी, फर्स्ट नंबर को ऊपर रखना होता है, दूसरे नंबर को आपने नीचे रखना होता है। ये आपका क्वेश्चन हो गया। दूसरे नंबर पे जो क्वेश्चन बनता है, ये जो आपके पास रेशियो है ना, A ratio B for example, कोई भी आपके पास दो नंबर है, जो आपके पास पहला नंबर होता है ना, पहला नंबर पहला नंबर जो होता है इसको हम इसको हम कहते हैं जी एंटीसीडेंट, इसको हम क्या कहते हैं जी एंटीसीडेंट, इसको कहते हैं जी एंटी एंटीसीडेंट कहते हैं। और जो दूसरा नंबर होता है उसको हम कॉन्सिक्वेंट कहते हैं। कॉन्सिक्वेंट आपको पता है जो कॉन्सिक्वेंट वगैरह होता है, कॉन्सिक्वेंसेस हम कहते हैं जी लड़ाई का और जनाब ये जो है ना जी खीर का मजा बाद में आता है, मीन्स के जो भी चीजें उनके कॉन्सिक्वेंसेज जो होते हैं ना, जो उसके नताइज होते हैं वो बाद में आने होते हैं, वहीं से आप इसको याद कर सकते हैं। जो बाद वाली रकम होती है, जो बाद वाला नंबर होता है उसको हम कॉन्सिक्वेंट कहते हैं, कॉन्सिक्वेंट बाद वाले कहते हैं, पहले वाले को हम कहते हैं एंटीसीडेंट कहते हैं। यहां से ये क्वेश्चन आपका बन सकता है, ये आपका क्लियर हो गया। इसकी डेफिनेशन के हवाले से यही दो क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद आपके पास प्रोपोर्शन है, प्रोपोर्शन का टॉपिक हमने कल बड़ी डिटेल से पढ़ना है, यहाँ पर जस्ट उसकी मैं डेफिनेशन आपको बताऊंगा। Proportion when two or more ratios are equal they are said to be in proportion. जब दो रेशियोज को, फॉर एग्जांपल एक आप ए, ए, ए रेशियो बी है, दूसरी आपके पास सी रेशियो डी है, ये दो रेशियोज आपस में बराबर हो जाएं, इनको आपस में बराबर कर दें तो हम क्या कहते हैं ये आपस में प्रोपोर्शन बन गई हैं। ऐसे लिखते हैं फिर भी ठीक है, अगर इनका असल प्रोपोर्शन का जो ना साइन इस तरह का होता है, आपने दो रेशियोज को इकट्ठा करना होता है, तो ये भी इसका बिल्कुल ठीक है एक्सप्रेशन होता है, ठीक है जी। तो ए रेशियो बी ये प्रोपोर्शन होता है, सी रेशियो डी ऐसे इसको लिखा जाता है। दो रेशियोज को आपस में जब आपने इक्वल कर देना तो उसको हम कहते हैं ये प्रोपोर्शन में आ गई है, ठीक है जी। अब इसका जो फार्मूला होता है वो फार्मूला ये होता है, उसको हम उर्दू में पढ़ते हैं जी तरफैन की ज़रब बराबर है वस्तैन की ज़रब। वस्त कहते हैं दरमियान वाली चीज़ों को, तरफैन कहते हैं दोनों तरफ, इनके एक दाईं तरफ एक बाईं तरफ, मीन के तरफैन ये जो आपके पास जो बाहर वाली चीज़ें है ना ए और डी, इनको आपस में ज़रब कर दें, ए ज़रब डी ये बराबर होता है दरमियान वाले को ज़रब करें बी ज़रब सी, बी ज़रब सी, ठीक है जी। ये क्वेश्चन पूछा जाता है जनाब, ये जो आपके पास प्रोपोर्शन दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल ऐसे कहा जाता है आपके पास, बताएं जी ए, लिखा हुआ थ्री रेशो फोर, प्रोपोर्शन आपके पास लिखा है सिक्स और लिखा था साथ लिखा होता है एक्स, बताएं यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या होगी। तो आपने क्या करना था, ये आपने जो साइडों वाली है दोनों इनको आपने इकट्ठा करना था, थ्री एक्स बराबर आपके पास क्या था दरमियान वाले छह चार बार आपके पास आता है चौबीस, तो एक्स आपके पास आंसर क्या जाता है आठ आ जाता है, तीन को जाके आप डिवाइड कर देते हैं। इस तरह से यह यहां से आपका प्रोपोर्शन के हवाले से जो है ना ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ये आपका क्लियर हो गया जी। उसके बाद आपके पास हो गए टॉपिक्स एंड क्वेश्चन, जो आपके रेशियो के हवाले से क्वेश्चन बनते हैं उसके आपके पास तकरीबन आठ नौ टॉपिक्स होते हैं। इन्हीं आठ नौ टॉपिक्स में से ही किसी एक टॉपिक को उसने लेकर आपसे पूछ लेना होता है। फर्स्ट आपके पास टॉपिक है कंबाइंड रेशियोज, नंबर टू आपके पास है कॉमन रेशियोज, नंबर थ्री आपके पास है simple ratio calculation, number four है ratio with constant addition, ratio in a mixture, ratio in proportion, equivalent ratios और ratio in sharing and modified ratios. ये आपके पास नाइन टॉपिक्स होते हैं। ये नौ के नौ टॉपिक्स हैं, समझ लें कि नौ टाइप्स हैं आपके पास रेशियोज की। बिल्कुल आसान चैप्टर होता है, आसान आसान इंशाल्लाह भी आप करेंगे आपको समझ आ जाएगी। उसके बाद ये आपके पास प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ये मैंने लिखे हुए हैं। आपने आज का लेक्चर अगर अच्छे तरीके से आप समझ लेंगे तो आप ये प्रैक्टिस क्वेश्चन आसानी से आप कर लेंगे। अगर आप ये प्रैक्टिस क्वेश्चन भी कर जाते हैं तो यूं आपके पास जो ना रेशियो वाला जो आपका टॉपिक है इंशाल्लाह ताला क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, ठीक है जी। तो सबसे पहले बात करते हैं जी, पहले टॉपिक के पहला हमारे, हमारे पास है जी कंबाइंड रेशियोज।
कंबाइंड रेशियो का क्या मतलब होता है? अब यहाँ पे रेशियो का क्वेश्चन जब भी आ जाए ना, आपके माइंड में एक बात आ जानी चाहिए। ये जो आपके पास नंबर नजर आ रहे होते हैं ना, A ratio B equal to तीन रेशो चार या चार रेशो पांच, ये असल नंबर नहीं होते, ये असल नंबर नहीं होते। उन नंबर्स की सिंप्लीफाइड जो ना या, या सिंपलेस्ट फॉर्म दी होती है, सिंपलेस्ट फॉर्म दी होती है। फॉर एग्जांपल मेरे पास लिखा हो ना, अगर आपके पास ये, ये लिखा हुआ ना तीन रेशो चार, अब ये जो तीन रेशो चार है ना, ये ये असल नंबर नहीं है, असल नंबर कोई और है। हो सकता है यहाँ पे आपने तीन छह बार अठारह और, और चार छह बार चौबीस, असल नंबर हो सकता है अठारह और चौबीस हो। इन अठारह और चौबीस को आपने काट काट के ना छह तीन बार अठारह, छह चार बार चौबीस, तो ये आपने उसकी सिंपलेस्ट फॉर्म लिखी हुई है। असल नंबर हमें नहीं पता होता, ठीक है जी। तो यहां पे सिर्फ यही बात आपने क्लियर करनी है कि असल में रेशो का मतलब क्या है। रेशो का मतलब यह होता है कि फॉर एग्जांपल आप कहते हैं जी एक जगह पे जो है ना हमने जो हमारी क्लास में फॉर एग्जांपल जो जो बॉयज है ना, जो बॉयज हैं वो गर्ल्स से आधे हैं, मींस के गर्ल्स की तादाद बॉयज की निस्बत दो गुना है, डबल है। बॉयज गर्ल्स के हिसाब से डबल है। हम क्या लिखेंगे, अगर हमारे पास एक लड़का है तो उसमें दो लड़कियां होंगी, ठीक है जी। हम इसको मैथमेटिकल फॉर्म में इस तरह से लिखेंगे। अगर हम इसको उर्फ आम में सिंपल लैंग्वेज में पढ़ते हैं, हम कहते हैं जी बॉयज और गर्ल्स की तादाद जो, जो आपकी क्लास में है, गर्ल्स की तादाद बॉयज से डबल है, गर्ल्स की तादाद बॉयज से डबल है। अब इसको मैथमेटिकल फॉर्म में हम लिखेंगे boys ratio girls is equal to one ratio two. अगर एक बॉय है तो लड़कियां कितनी होंगी, दो होंगी। अगर बॉयज हमारे पास दो हैं तो लड़कियां कितनी होंगी, चार होंगी। अगर बॉयज हमारे पास तीन है तो लड़कियां कितनी होंगी, छह होंगी। अगर बॉयज हमारे पास चार हैं तो लड़कियां कितनी होंगी, आठ होंगी। अगर बॉयज हमारे पास पांच है तो लड़कियां कितनी होंगी, दस होंगी। मींस के हमें एग्जैक्ट नहीं पता होता कि बॉयज कितने हैं और गर्ल्स कितनी हैं, लेकिन इतना पता है कि जो गर्ल्स हैं वो बॉयज से डबल हैं, जो गर्ल्स हैं वो बॉयज से डबल हैं, ठीक है जी। समझ आ गई है? या ये ये आपने क्लियर करना होता है चीज, ये जो ना आपने इसकी आपने इस तरीके से इसको कवर करना होता है। अब इसमें थोड़ा सा आप कंसेप्ट क्लियर करने की कोशिश करें जरा। आप देखें, अब ये जो रेशो थी, अगर फॉर एग्जांपल मीन के वन रेशो टू है ना, तो हमें वन को वन से मल्टीप्लाई कर दूं, टू को वन से मल्टीप्लाई करूं, मेरे पास वन रेशो टू की रेशो आ जाती है। अगर वन को मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं, वन को मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं, वन को टू से मल्टीप्लाई करूं, दो दो एक बार दो, और दो को दो से मल्टीप्लाई करूं, दो दो बार चार मेरे पास बन जाता है। फिर इसी वन को अगर मैं तीन से मल्टीप्लाई करता हूं, तीन एक बार तीन, इसी दो को भी तीन से मल्टीप्लाई करेगा, दो तीन बार छह। अगर इस वन को मैं चार से मल्टीप्लाई करता हूं, चार एक बार चार, दो को चार से मल्टीप्लाई करूंगा, चार दो बार आठ बन जाएगा। अगर इसी वन को मैं पांच से मल्टीप्लाई करता हूं तो पांच एक बार पांच, और इसी दो को ही मुझे पांच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो मेरे पास दो पांच बार दस आ जाएगा। मींस के जो आपके पास रेशो लिखी होती है वो आपकी सिंपलेस्ट फॉर्म होती है, उसमें कोई एक कॉमन नंबर ऐसा होता है जो दोनों के साथ ज़रब करके हमने असल नंबर निकालना होता है। ये बात अगर समझ आ गई है तो आपके रेशो के सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। अगर आपको ये बात की समझ नहीं आई तो आप इसको दोबारा समझिएगा, मैं आपको दोबारा समझाने की कोशिश करता हूं। फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि हमारी क्लास में जो बॉयज हैं वो लड़कियों से आधे हैं, मीन्स के जो लड़कियां हैं वो बॉयज से डबल हैं। तो अगर मेरे पास बॉयज जो है ना मेरे पास दो हैं तो लड़कियां मेरे पास कितनी होंगी, चार होंगी क्लास में। अगर बॉयज हमारे पास चार हैं तो लड़कियां कितनी हो जाएंगी, आठ हो जाएंगी। अगर मेरे पास बॉयज मेरे पास जो है ना पांच हैं तो लड़कियां कितनी हो जाएंगी, दस हो जाएंगी। अगर मेरे पास बॉयज पचास हैं तो लड़कियां कितनी हो जाएंगी, सौ हो जाएंगी। अब जरा गौर करें, मेरे पास जो रेशो दी हुई थी वो मेरे पास रेशो थी टू रेशो फोर। क्या दी हुई थी रेशो जी? <clears throat> सॉरी, जो रेशो दी हुई थी वो दी हुई थी टू रेशो फोर। अब ये जो टू रेशो फोर है ना, ये मुझे एक उन्होंने निस्बत दी हुई थी, मुझे ये नहीं बताया था कि जनाब बॉयज कितने और गर्ल्स कितनी हैं। हो सकता है बॉयज चार हों और गर्ल्स आठ हों, हो सकता है बॉयज पांच हो गर्ल्स दस हों, हो सकता है बॉयज पचास और गर्ल्स सौ हों। लेकिन हमें क्या है, सिर्फ ये रेशो का पता होता है। अब जो रेशो से अगर आप असल नंबर निकालना होता है तो यहाँ पे किसी चीज को आपने इसके साथ ज़रब करना होता है। कोई भी आपने जो सेम नंबर होता है, जो कांस्टेंट नंबर होता है, दोनों के साथ आपने उसको ज़रब करनी होती है। फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास क्लास में पचास लड़के और सौ लड़कियां थी तो मुझे दो को पच्चीस के साथ मल्टीप्लाई करने का पड़ेगा और चार को भी पच्चीस के साथ मल्टीप्लाई करने पड़ेगा। मीन्स के कोई ऐसा मेरे पास वेरिएबल नंबर होता है जो दोनों के साथ एक जैसा नंबर मल्टीप्लाई होता है तो हमारे पास असल जो है ना वो नंबर आ जाता है। यही बात आपने बार बार ये क्वेश्चन में लगानी है तो आपके क्वेश्चन इंशाअल्लाह ताला क्लियर हो जाएंगे। अब मैं आपके ये सारी टाइप्स के क्वेश्चन दो दो मैंने लिखे हुए हैं, आपको करवाता हूं। तो इंशाअल्लाह ताला इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए आप जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो भी इंशाअल्लाह ताला बड़ी आसानी से कर जाएंगे। अगर वो कर जाते हैं तो आपका ये टॉपिक इंशाअल्लाह ताला कवर हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है जी आपके पास? फर्स्ट क्वेश्चन है जी, if A ratio B is equal to three ratio four and B ratio C equal to four ratio five, find A ratio C. ये आपके पास है कंबाइंड रेशियोज का क्वेश्चन है, ठीक है जी। कॉमन रेशियो ये है आपके पास A ratio B equal to two ratio three, B ratio C equal to four ratio five and ये ना ए बी और सी निकालें, ठीक है जी। अब ये सारी टाइप्स के क्वेश्चन जरा मुख्तलिफ टाइप्स के हैं, हर टाइप्स को जो है हैंडल करने का तरीका मुख्तलिफ है, आपने अब गौर करते जाना है। अब देखें जरा पहली टाइप को हम करते हैं। पहली टाइप हमारे पास है A ratio B equal to three ratio five, means के मेरे पास है A ratio B is equal to three ratio four. अब अगर इसको मैं बटे में चेंज करता हूं तो मेरे पास आ गया ए बटा बी इज इक्वल टू तीन बटा चार, ये मेरे पास आ गया। दूसरी वो कहता है जी B ratio C is equal to four ratio five, mean के मेरे पास बी बटा सी जो है वो मेरे पास है जी चार बटा पांच, वो मेरे पास क्या है जी चार बटा पांच है। अब कहता है ए रेशो सी फाइंड करें, मीन्स के ए बटा सी हमने निकालना है।
ए रेशो सी मीन्स कि हमने ए बटा सी हमने निकालना है। जब इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो आपने फौरी क्या करना है, ये जो पहला नंबर होता है ना, पहला नंबर इसको इसको आपने पकड़ना है। आपके पास लिखा हुआ है ए बटा बी इज इक्वल टू तीन बटा चार, ये आपके पास लिखा हुआ है, ठीक है। आपके पास है ए बटा बी, हमें चाहिए ए बटा सी, क्या चाहिए जी, ए बटा सी चाहिए। तो आप क्या करें, आप ये इसको सी पे डिवाइड कर दें। जो ए बटा बी है ना, आपके पास लिखा हुआ है ए बटा बी लिखा हुआ है, ए बटा बी इसको नीचे करना पड़ेगा, ए बटा बी इज इक्वल टू तीन बटा चार है ना, तो ए को भी सी से डिवाइड कर दें बटा बी को भी सी से डिवाइड कर दें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ए को भी सी से डिवाइड कर दिया, बी को भी सी से डिवाइड कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ा, बराबर आपके पास तीन बटा चार का तीन बटा चार ही रहेगा। लेकिन क्या फर्क पड़ेगा, ये जो ए आ, आप अब आपने क्या करना है, इसको ज़रब चिल्ले पाई कर दें, यानी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, ये जो बी बटा सी उधर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ए बटा सी बराबर आ गया जी तीन बटा चार, ज़रब आपके पास बी बटा सी उधर चला जाएगा, आपके पास जाएगा ज़रब बी बटा सी, ज़रब बी बटा सी। अब ये आपके पास आ गया ए बटा सी बराबर आ गया तीन बटा चार, ज़रब बी बटा सी की वैल्यू आपके पास दी हुई है, बी बटा सी की वैल्यू दी हुई है आपके पास क्या थी चार बटा पांच है, तो ये आपके पास चार बटा पांच आ गई, तो ये इसको आप सॉल्व कर दें, चार बटा पांच आ गया, चार चार के साथ कैंसिल, ए बटा सी आपके पास क्या आ गया जी तीन बटा पांच, ए बटा सी आपके पास क्या आ गया तीन बटा पांच, मीन्स के ए रेशो सी आपके पास आ गई तीन रेशो पांच, ए रेशो सी आपके पास क्या आ गया जी तीन रेशो पांच आ गया है, ठीक है जी। मुझे उम्मीद है कि अब आप इसको आसानी से कर लिया करेंगे, इस तरह के जो क्वेश्चन होंगे बिल्कुल आसानी से आप इनको कर लिया करेंगे। अब इसी टाइप का दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है जी, दूसरा क्वेश्चन कहता है P ratio Q is equal to five over six, mean के P बटा Q is equal to पांच बटा छह है। दूसरा आपके पास है Q over R, mean के Q आपके पास Q बटा R आपके पास है जी तीन बटा चार, तीन बटा चार है, तीन बटा चार है। और P बटा आर आप निकालें, P बटा आर निकालें, P बटा आर कहता है जी आपने फाइंड करना है, P ratio R का मतलब है P बटा आर, ठीक है जी। तो आपके पास पहले लिखा हुआ है P बटा Q, तो P बटा Q लिखें, P बटा आपके पास लिखें Q इज इक्वल टू आपके पास आ गया पांच बटा छह। अब P बटा आर हमें चाहिए, उधर ऊपर भी आर पे डिवाइड कर दे, नीचे भी आर से डिवाइड कर दे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऊपर भी डिवाइड नीचे भी डिवाइड, एक जैसा काम हो गया, ठीक है। लेकिन अब इसमें फायदा क्या होगा, P बटा आर हमारे पास इधर बच जाएगा, P बटा आर मेरे पास इधर बच जाएगा, बराबर मेरे पास क्या आ जाएगा जी Q बटा आर उधर चला जाएगा, तो आपके पास आ गया पांच बटा छह जरब आपके पास आ गया Q बटा आर, Q इधर बटे में तो जाके जरब हो गया। अब मेरे पास आ गया P बटा आर बराबर आ गया पांच बटा छह जरब आपके पास Q बटा आर, Q बटा आर की क्या कीमत थी, Q बटा आर की कीमत मेरे पास थी तीन बटा चार, तो मैंने लिख दिया तीन बटा चार, तीन बटा चार, तीन एक बार तीन, तीन दो बार छह, तो मेरे पास क्या बन गया जी P बटा आर मेरे पास बन गया जी पांच एक बार पांच और चार दो बार आठ, तो पांच रेशो आठ मेरे पास बन गया। Q P but P ratio R मेरे पास क्या बन गया पांच रेशो आठ बन गया। मुझे उम्मीद है कि ये वाली टाइप अगर आपके पास आ गई तो आप इसको आप इजीली हैंडल कर लिया करेंगे, ठीक है जी। इसको आप इजीली हैंडल कर लिया करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। इसको करने का एक और तरीका भी होता है, अगर आप वो तरीका भी करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। वो कैसे होता है जी, आपके पास लिखा हुआ है ना जी ए रेशो बी और तीसरा आप सी भी लिख दें, ठीक है जी। पहले देखें ए रेशो बी क्या लिखा हुआ है, तीन रेशो चार, तीन रेशो चार यहाँ पर लिख दिया, ठीक है जी। और बी रेशो सी आपके पास चार बटा पाँच है, तो जो बी रेशो बी आपके पास आ गया चार रेशो आपके पास आ गया जी पाँच आ गया, क्या आ गया जी पाँच आ गया। तो आपने क्या करना होता है, आपने अब आपने क्या निकालना है, आपने निकालना है, आप यहाँ यहाँ पे खाली निशान था, यहाँ पे भी खाली जगह थी, ठीक है। तो खाली जगह आपने ऊपर नीचे देकर पूर कर देनी होती है, ऊपर से अगर तीन आ गया, नीचे से आप ऊपर कर दे पांच आ गया, तो ए रेशो सी आपके पास क्या आ गया तीन रेशो पांच, तीन रेशो पांच। इस तरह भी आप इसको निकाल सकते हैं, इसको आप इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन वो जो मैंने पहले आपको तरीका बताया है वो बिल्कुल असल तरीका वही होता है, इसमें से गलती के चांस होते हैं, लेकिन वो वो तरीका होता है वो आपका पेटेंट होता है, उसी, उसी तरीके से अगर आप करेंगे तो आपका आसानी से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है जी आपके पास है जी if A ratio B is equal to two ratio three and B ratio C चार रेशो पांच, find A B ratio B ratio C. आप देखें यहाँ आपके पास लिखा हुआ है A ratio B is equal to two ratio three, दूसरा लिखा हुआ है जी बी रेशो सी आपके पास है जी चार रेशो पांच, ठीक है। अब हमने निकालना है A ratio B ratio C, means के अब आपके पास ये चार थे ना, A ratio B B mean के बी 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 को आपने कॉमन लेना दरमियान में, बी को एक दफा लिखना है, बी को एक दफा लिख के आपने रेशो निकाल के देनी है। अब बी को हम एक दफा कैसे लिख सकते हैं, अगर बी की वैल्यू दोनों में सेम आ जाए ना, अगर बी की वैल्यू दोनों में सेम आ जाए, फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूं ए रेशो बी और आपके पास है, मेरे पास है प्रोपोर्शन बी रेशो सी, ऐसे मैं कर लेता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास ए रेशो बी मेरे पास क्या है जी दो रेशो तीन, दो रेशो तीन था, और यहाँ पे बी रेशो मेरे पास है चार रेशो पांच है, ठीक है जी। अब मैंने ये जो बी है ना दरमियान वाला, इसको मैंने कॉमन लेना है, बी को मैंने कॉमन लेना है। इसको मैं कॉमन कैसे ले सकता हूं अगर दोनों की नीचे जो इसकी जो वैल्यू है वो भी सेम आ जाए, नीचे उसकी वैल्यू जो है वो भी सेम आ जाए। तो इसका तरीका, आसान तरीका ये होता है, आपने क्या करना है, ये जो बी की कीमत तीन है ना, इसको इन दोनों नंबरों से मल्टीप्लाई कर दें, दोनों नंबरों से मल्टीप्लाई कर दें, तीन चार बार बारह रेशो तीन पांच बार पंद्रह, ठीक है। और ये जो वाला बी है ना, इस बी को इन दोनों नंबरों के साथ मल्टीप्लाई कर दें, चार तीन बार बारह और चार दो बार आठ। अब देखें दरमियान में बारह बारह एक जैसा आ गया ना, तो अब हम बारह को हम कॉमन ले लेंगे तो मेरे पास बन जाएगा आठ रेशो बारह रेशो पंद्रह। ये आ गया ए, ये आ गया बी, ये आ गया सी, ठीक है, समझ आ गई है। अगर आपने जिस भी नंबर को सेम करना होता है, दरमियान में से आपने कॉमन लेना होता है उसका, और क्या करना है, उसको आपने दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देना है, दोनों तरफ उसकी जो वैल्यू है उसको आप दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपकी रेशो बिल्कुल आसानी से निकल आएगी, आपकी रेशो जो है बिल्कुल आसानी से निकल आया करेगी। मुझे उम्मीद है कि आप ये क्वेश्चन आप कर लिया करेंगे। क्वेश्चन है जी P ratio Q equal to five ratio seven, P ratio Q मेरे पास है जी फाइव रेशो सेवन है। अगला क्वेश्चन है Q ratio S, Q ratio S मेरे पास क्या है जी सिक्स रेशो एट है।
आप कहता है जी पी क्यू एस निकालें, P ratio Q ratio S आप निकालें। अब आपने क्या करना है, दरमियान में क्यू को हमने क्या करना है, कॉमन लेना है, दो दफा लिखा उसको एक दफा करना पड़ेगा। तो करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो क्यू है इसको दोनों से मल्टीप्लाई करते हैं इधर, और ये जो वाला क्यू है इसको दोनों तरफ मल्टीप्लाई करते हैं इधर। आप क्या करेंगे, सात को उधर करें, सात छह बार बयालीस, सात आठ बार छप्पन, ठीक है जी, और छह को छह सात बार बयालीस और छह पांच बार तीस। अब देखें बयालीस बयालीस दोनों इकट्ठे हो गए, इनको आप एक दफा लिखें तो यहाँ पर यहाँ पे तीस, यहाँ पे आपके पास आएगा छप्पन, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा तीस रेशो बयालीस रेशो छप्पन, ठीक है। हो सकता है उसने यहाँ पे इसको क्या किया हो, इसको उसने आपको ऑप्शन में क्या करे, सिंप्लीफाई करके दे दे, मीन के इसको दो से काट दे दो पंद्रह तीस, इसको काट दे इक्कीस दो बयालीस, फिर इसको तीन दो से काट दिया आपके पास जो ना जी आपके पास आएगा छब्बीस, ठीक है। इस तरह से वो काट के भी आपको इसको सिंप्लीफाई करके भी दे सकता है, इस, इसका आपने ख्याल रखना है। मुझे उम्मीद है कि आप ये क्वेश्चन दोनों टाइप्स के आप कर लेंगे, ठीक है जी। अगली टाइप आपके पास कहता है जी, अगली टाइप है जी रेशो विद कांस्टेंट एडिशन। अब ये क्या जी, कहता है जी the ratio between two number is two ratio three and four is added to both numbers, the ratio become four ratio five, find the original numbers. अब देखें ये कैसा क्वेश्चन है, ये टाइप क्या है, कहता है जी दो नंबर है उनके दरमियान रेशो जो है वो दो रेशो तीन है। मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको रेशो दी जाए तो आपने इसको क्या करना है, इसको रेशो समझना है, इनको नंबर से नहीं समझ लेना। ये जो असल नंबर है वो हमने क्या निकालना है, वो एक्स से मल्टीप्लाई करके निकलेगा। मीन के जो इसका असल नंबर है दो रेशो तीन का, वो असल नंबर आपके पास दो एक्स रेशो तीन एक्स है, असल नंबर आपके ये है, ठीक है जी। ये जो दो रेशो तीन है इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म उसने दी हुई है, सिंप्लीफाइड फॉर्म उसने दी हुई है। असल नंबर आपके मीन के इसके साथ भी किसी नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, उसी नंबर के साथ तीन को भी मल्टीप्लाई करेंगे, फिर आपके असल नंबर निकलेंगे। ये तो इनकी रेशो दी हुई है ना, ठीक है। अब क्या था ये दोनों नंबर जो है ना दो एक्स और तीन एक्स, इनको आप इन, इनके अंदर चार को ऐड कर देना तो रेशो बन जाती है चार रेशो पांच। मीन्स के आप दो एक्स के अंदर भी आप चार को जमा कर दें और तीन एक्स के अंदर भी आप चार को जमा कर दें, दोनों के अंदर चार को जमा करें तो आपकी रेशो तब्दील होकर क्या बन जाती है जी, आपकी रेशो बन जाती है, क्या बन जाती है, चार रेशो पांच, मीन के चार बटा पांच बन जाती है, चार बटा पांच बन जाती है। ऐसे रेशो थी ना आपकी two x ratio three x. अगर कहते हैं इनमें आप क्या करें, चार जमा करें, टू एक्स जमा चार करें और तीन एक्स में भी आप चार जमा करें तो आपकी रेशो क्या बन जाती है, चार रेशो पांच बन जाती है। बटे के साथ करेंगे आसानी से हो जाएगा, ठीक है। आप देखें जरा, अब वो क्या कहता है जी, अब अब अगर दोनों में हमने चार जमा किया तो मेरे पास आंसर क्या आएगा, चार बटा पांच है। अब इसको सिंपली आपने क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करके और आंसर निकाल लेना है। क्रॉस मल्टीप्लाई सिर्फ आपने करना है, जरा चिल्ले पाए इसको उर्दू में बोलते हैं। पांच इधर आकर मल्टीप्लाई होगा, पांच दो बार दस एक्स प्लस पांच चार बार बीस इज इक्वल टू चार किधर चार तीन बार बारह एक्स प्लस चार चार बार सोलह। एक्स वाले इकट्ठे कर लें, बाकी अलहदा कर लें। ये बारह एक्स बड़ा है, दस एक्स इधर ले आए, बारह में से दस निकलेगा दो एक्स बन जाएगा, और सोलह आप उधर ले जाएं, सोलह आप क्या करें बीस में सोलह निकालेंगे आपके पास चार बच जाएगा, सोलह प्लस के इधर का माइनस हो जाएगा और ये दस वाला उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो एक्स आपके पास क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, दो इधर मल्टीप्लाई हो रहा है ना, उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स आपके पास आ गया जी दो।
एक्स आपके पास क्या आ गया जी, दो आ गया। तो आप आप क्या कहते हैं जी, find the original numbers, means के हमारे पास एक्स मेरे पास दो है तो आप दो को दो से मल्टीप्लाई करूंगा चार और तीन को दो से मल्टीप्लाई करूंगा छह। तो असल मेरे पास जो नंबर थे चार और छह थे, असल जो मेरे पास नंबर थे वो चार और छह थे। समझ आ गई है जी। अब देखिए इन दोनों में चार चार जमा करें, चार आठ और आपके दस बन जाएगा, तो इसकी सिंपल फॉर्म फिर चार रेशो पांच ही बन रही है ना, दो से आपको डिवाइड करेंगे तो ठीक है जी। तो आपने क्या करना, जब इस तरह के नंबर आ जाएंगे तो आपने समझना है जो भी रेशो दी हो उसके साथ आपने एक्स को लगा के तो आपने कंडीशन इंप्लाई करके तो आपने एक्स की वैल्यू निकालना होती है। सिर्फ यही क्वेश्चन इसमें करना होता है, इसमें और कोई कोई रॉकेट साइंस नहीं होती। ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्या है जी। अगला क्वेश्चन था if the ratio of two number is five ratio eight, three is subtracted from each number, the ratio become two ratio three. Mean के पहले मेरे पास जो नंबर थे फाइव एक्स थे और मेरे पास आठ एक्स था, पहला ऊपर दूसरा नीचे, उनमें से तीन को सब्ट्रैक्ट किया, माइनस तीन किया ऊपर से भी, माइनस तीन किया नीचे से भी, दोनों में से तीन को माइनस किया तो मेरे पास रेशो क्या बन गई जी, दो रेशो तीन बन गई, तो दो बटा तीन बन गई। तो आप सिर्फ इसको सिंपली आपने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, तीन पांच बार पंद्रह एक्स, पंद्रह एक्स माइनस तीन तीन बार नौ इज इक्वल टू दो दो आठ बार सोलह एक्स माइनस दो तीन बार छह। तो अब इसको क्या करेंगे, पंद्रह एक्स उधर चला जाएगा, सौ में सोलह में से माइनस हो जाएगा और ये छह इधर माइनस हो रहा है, इधर आके प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो आपके पास क्या बन जाएगा जी, सोलह माइनस पंद्रह एक्स आपके पास क्या बन जाएगा, एक्स बन गया, सोलह में से पंद्रह निकाले एक एक्स बच गया, और यहाँ पे मेरे पास नौ था, नौ पे प्लस छह आएगा तो मेरे पास आ जाएगा माइनस तीन, माइनस तीन आ जाएगा, छह तरह का प्लस होगा ना, तो माइनस तीन और प्लस छह मेरे पास क्या बन जाएगा, माइनस तीन बच जाएगा। इट मीन्स कि मेरे पास x की वैल्यू आई है माइनस तीन, x की वैल्यू क्या आई है, माइनस तीन आई है। तो मेरे नंबर मेरे कौन कौन से नंबर मेरे पास थे, पांच एक्स और आठ एक्स। तो मेरे पास नंबर कौन से हैं जी, पांच को तीन से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है जी, पंद्रह बन गया, आठ को तीन से मल्टीप्लाई कर दें, मेरे पास आठ तीन बार चौबीस, असल मेरे पास नंबर ये पंद्रह और चौबीस थे, माइनस पंद्रह और माइनस चौबीस, क्योंकि माइनस तीन आया ना आंसर। ठीक है, तो इस तरह से आपने एक्स की वैल्यू निकाल के तो अपना आंसर आपने निकाल लेना होता है। अगला क्वेश्चन है रेशियो है ना मिक्सचर। अब इस तरह के ये कैसा होता है जी, A mixture contains alcohol, sugar and water in ratio two three five. अब देखिए कहता है जी कोई शरबत है या कोई मिक्सचर है, उसमें आपके पास अल्कोहल भी है, शुगर भी है और वाटर भी है, शराब भी है, पानी भी है और चीनी भी है। ठीक है जी, उसमें क्या जी, और, और if a mixture contain five litres of alcohol, ठीक है जी, sorry twenty litres of alcohol, how much water does it contains. आप देखें कहता है जी अगर उसमें जो आपके पास अल्कोहल है, जो मिक्सचर है, उसमें मेरे पास जो है ना अल्कोहल सबसे पहले टू रेशो है, अगर मेरे पास अल्कोहल दो किलो होगी ना, दो लीटर होगी, तो मेरे पास शुगर जो होगी वो तीन किलो होगी और वाटर कितना होगा, पांच लीटर होगा। वाटर कितना होगा, पांच लीटर होगा। आप देखें कहता है जी, कहता है जी उसमें जो आपके पास अल्कोहल है वो दो है, बीस है, सॉरी अल्कोहल कितनी है, बीस है।
मींस के मेरे पास असल नंबर तो ये नहीं दिए हुए ना, असल नंबर तो मेरे पास दो एक्स, तीन एक्स और पांच एक्स है ना, मेरे पास असल नंबर तो ये है, ठीक है, ये उनकी रेशो दी हुई है। कहता है इनमें से जो अल्कोहल है ना, अल्कोहल पहले वाला, ये मेरे पास बीस लीटर है। अल्कोहल मेरे पास क्या है जी, बीस लीटर है। मेरे पास असल जो ना, मेरे पास ये जो जो उसने रेशो दी थी वो टू एक्स थी। अब इसको असल नंबर निकालने के लिए मुझे एक्स की वैल्यू निकालना पड़नी थी, लेकिन उसने अब उसने खुद ही दे दी है, बीस लीटर दी हुई है अल्कोहल। इसका मतलब है मैं टू एक्स को कैसे दो बीस में कन्वर्ट कर सकता हूं? अगर दो को मैं दस से मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास बीस लीटर बनता है, दो को दस से मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास बीस लीटर बनता है। इसका मतलब है एक्स की वैल्यू यहां पे दस है, हमें निकालने की जरूरत नहीं पड़ी, उसने खुद ही निकाल के दे दिया है। एक्स की वैल्यू यहां पे दस आ गई, दो दस बार बीस, तीन दस बार तीस, पांच दस बार पचास। तो इसमें अगर अल्कोहल आपके पास दो बीस लीटर है तो आपके पास शुगर तीस लीटर होगी और वाटर आपके पास पचास लीटर होगा। ठीक है जी, समझ आ गई है। इसमें से एक्स उसने खुद ही निकाल दिया, ट्रिक उसने लगाई है ना सिर्फ। ठीक है जी, मुझे उम्मीद है कि आप ये क्वेश्चन आप कर लेंगे। अगला क्वेश्चन था, in a mixture of 45 litre ratio of milk to water is four ratio five, how much milk is there in the mixture. कहता है जी टोटल मिक्सचर आपके पास 45 लीटर मिक्सचर है, टोटल आपके पास मिक्सचर कितना है, 45 लीटर मिक्सचर है, उसमें रेशियो आपके पास फोर रेशियो फाइव है। अब फोर एक्स और रेशियो आपके पास कितनी है जी, फाइव एक्स। ठीक है, असल नंबर यही है ना। अब कहता है जो टोटल है ना जी, टोटल इसमें 45 लीटर है, मिल्क और वाटर, दूध और पानी मिलाकर टोटल कितना है, 45 है। मीन्स के ये आपके पास दूध है और ये आपके पास पानी है, इन दोनों को जमा करें तो आपके पास 45 लीटर बनता है। मीन के चार एक्स जमा पांच एक्स करें तो मेरे पास कितना बनता है, 45। समझ आ गई है? ये एक्स आपने एक्स की ही सारी कहानी है। एक्स को मैंने आपको स्टार्ट में बताया था, एक्स की बात अगर आपको समझ आ गई है आप ये रेशो वाले सारे कर जाएंगे। एक्स से मुराद वो फिक्स नंबर होता है जो दोनों के साथ हमने मल्टीप्लाई करके असल नंबर निकालना होता है। ठीक है जी, अब आपके पास आ गया नाइन एक्स इक्वल टू आपके पास आ गया पैंतालीस, एक्स आपके पास आ गया पांच, नौ को उधर जाकर पैंतालीस से आप डिवाइड करेंगे तो नौ पांच बार पैंतालीस, तो एक्स की कीमत आपके पास आ गई जी पांच आ गई। इसका मतलब है इसमें चार पांच बार बीस लीटर आपके पास जो मिल्क है और पांच पांच बार पच्चीस लीटर आपके पास पानी है। ठीक है जी, समझ आ गई है। तो उसने क्या पूछा हुआ जी, उसने मिल्क पूछा तो मिल्क आपके पास बीस लीटर है, यहाँ पे मिल्क यहाँ पे कितना है जी, बीस लीटर है। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप इसको आप इसको कर लेंगे। ठीक है जी, इसको आप अब कर लेंगे। ठीक है जी, नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट हमारे पास कौन सा क्वेश्चन है जी। अगली टाइप है जी ratio and proportions. Ratio and proportions, आप ये कौन सी टाइप है? If ratio of boys to girls in school is three ratio five, ratio boys to girls जो है ना, बॉयज अगर तीन है तो लड़कियां कितनी हैं जी, पांच है। देर आर वन ट्वेंटी बॉयज, लड़के कितने हैं, एक सौ बीस हैं। आप देखें सीधी सी बात है, ये मेरे पास लड़के कितने थे, थ्री एक्स थे, लड़कियां मेरे पास कितनी थी, फाइव एक्स थी। अब कहता है जी जो थ्री एक्स है ना, ये कितना है जी, एक सौ बीस बॉयज हैं। अब उसने खुद ही दे दिए हैं कि टोटल बॉयज आपके पास एक सौ बीस हैं।
अब देखें ये तीन एक्स एक सौ बीस कैसे बन सकता है? अगर मैं तीन को चालीस से मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास एक सौ बीस बनता है। इसका मतलब है एक्स की कीमत यहां पे चालीस है और पांच को भी हमें चालीस से ही मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि हमने सेम रखना होता है। तो ये तीन चार चालीस बार एक सौ बीस और पांच चालीस बार आपके पास आ गया दो सौ। तो आपके पास लड़कियां कितनी होगी? दो सौ हो गई। लड़कियां कितनी होगी? दो सौ हो गई। यही उसने पूछा हुआ था। अगर आपको एक्स निकालना आ गया तो आपने रेशो वाले क्वेश्चन आसानी से कर लिए, अगर एक्स ना निकला तो ये नहीं निकलेंगे। अगला क्वेश्चन है जी, ratio of number of apples to orange. Apples to orange आपके पास टू रेशो थ्री है, मींस के एप्पल आपके पास दो एक्स हैं, ऑरेंज आपके पास तीन एक्स हैं। If there are fifty apples, पचास एप्पल्स हैं। अब मेरे पास एप्पल कितने हैं? दो एक्स हैं, लेकिन वो कह रहा है असल में वो पचास हैं, तो दो एक्स पचास कैसे बन सकता है? दो को पच्चीस से मल्टीप्लाई करूंगा पचास बन जाएगा। इसका मतलब है मेरे पास एक्स कितना आ गया जी? पच्चीस आ गया। तो तीन को भी फिर पच्चीस से ही मल्टीप्लाई करूंगा, तो ये मेरे पास पचास और ऑरेंज मेरे पास कितने बन गए? पच्चीस तीन बार पचहत्तर बन गए। ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन होते हैं, अगर आप थोड़ा सा इसको, आ, इसको समझ के करते हैं तो आसानी से हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास है जी इक्विवेलेंट रेशियोज। इक्विवेलेंट रेशियोज कैसे करनी होती हैं? Find equivalent ratios of five ratio seven when the first term is twenty. फिर वही बात है, फिर वही घूम घुमा के वही बात आ रही है। अब देखें पांच एक्स और रेशियो आपके पास है सेवन एक्स, लेकिन वो कहता है पहला नंबर आपके पास बीस है, पहला नंबर कितना है? बीस है। तो पांच एक्स बीस कैसे बनेगा? पांच को चार से मल्टीप्लाई करूंगा, पांच चार बार बीस होता है ना, तो मेरे पास आ गया जी। अगर ऐसे भी ना आए तो बीस को पांच से डिवाइड करके देख ले, पांच चार भी बीस आएगा, चार आपका आंसर आएगा। ठीक है, तो पांच ज़रब चार, सात ज़रब चार, वही चार के साथ दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, ये बीस आ गया और सात चार बार आपके पास आ गया अट्ठाईस आ गया, आपके पास आ गया जी अट्ठाईस आ गया। तो इनकी इक्विवेलेंट रेशियो बीस और अट्ठाईस आ गई, बीस और अट्ठाईस आ गई जी। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप ये क्वेश्चन आप कर लेंगे, बिल्कुल आसान होते हैं। अगला क्वेश्चन है जी, find the equivalent ratio of six ratio nine when the second term is eighteen. अगली टर्म कितनी है जी? अठारह है। सेकंड टर्म मेरे पास, पहली टर्म मेरे पास सिक्स एक्स है, दूसरी टर्म मेरे पास नाइन एक्स है, लेकिन वो कहता है दूसरी मेरे पास अठारह है। इसका मतलब है नौ को दो से मल्टीप्लाई करूंगा तो फिर अठारह आएगा ना। अगर नौ को दो से मल्टीप्लाई करा, छह को भी दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये बारह आ जाएगा, ये अठारह आ जाएगा, ये इक्विवेलेंट रेशियो इनकी बारह और अठारह इनकी इक्विवेलेंट रेशियो आ गई। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन है जी रेशियो एंड शेयरिंग। शेयरिंग में रेशियो कैसी होती है जी? कहता जी divide पंद्रह सौ between A B C, A B और सी। ए फॉर आप अ-, अ-, अकरम ले लें, बी फॉर बिलाल ले लें, ठीक है जी, और सी फॉर कोई भी आप ले लें, जो भी जी सी से किसी का नाम अगर बनता है तो ठीक है। तो आपने क्या करना है, आप क्या करें जी, कहता है इन तीन बंदों में आपने पंद्रह सौ रुपया तकसीम करना है। कैसे तकसीम करना है? Two ratio three ratio five, mean के दो एक्स, तीन एक्स और पांच एक्स में आपने क्या करना है, पंद्रह सौ रुपया डिवाइड करना है।
मीन्स के इन तीनों को जमा करें, तीनों को आपने जमा करना है तो ये पंद्रह सौ रुपया बढ़ना चाहिए। मीन के जो पंद्रह सौ रुपया है इन तीनों में ही डिवाइड करना है। मीन के दो एक्स जमा तीन एक्स जमा पांच एक्स करें, इन सबको जमा करें तो जो इसको मिलेगा, जो इसको मिलेगा, जो इसको मिलेगा, सबको मिलेगा, तो आपके पास पंद्रह सौ पूरा हो जाएगा। तो दो तीन तीन पाँच, पाँच और पाँच दस एक्स आपके पास कितना आ गया जी पंद्रह सौ। अब एक्स आपके पास आ गया जी पंद्रह सौ बटा दस, ये दस एक सिफर कट गया, एक्स आपके पास आ गया जी एक सौ पचास। एक्स की कीमत क्या आ गई एक सौ पचास आ गई। तो ए के पास ए, ए दो को एक सौ पचास से मल्टीप्लाई करें तो ए की कीमत आ गई आपके पास तीन सौ आ गया। अब बी को तीन एक्स है तो इसको तीन दो सौ, डेढ़ सौ से मल्टीप्लाई करें, इसका साढ़े चार सौ आ गया, चार सौ पचास। और सी का आप, आपके पास कितना जी पांच एक्स है, पांच एक्स को आप डेढ़ सौ से मल्टीप्लाई कर लें तो ये आ गया जी सात सौ पचास। एक सौ पचास से एक्स एक सौ पचास आया ना, तो तीन सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े चार, साढ़े सात सौ को जमा करें पंद्रह सौ ही बनता है। ठीक है, एक्स अगर आपको निकालना आ गया तो रेशो वाले क्वेश्चन आपके फिंगर टिप्स पे होंगे, अगर एक्स ना निकालना आया तो फिर रेशो का क्वेश्चन नहीं होगा। कहता है जी A and B share a profit of बारह सौ in a ratio three ratio four, how much does each get. ठीक है जी, ए और बी का शेयर है बारह सौ रुपया टोटल है, इन दोनों की रेशो तीन रेशो चार है, मीन के तीन एक्स जमा चार एक्स आपके पास है। ठीक है जी, दोनों को जमा करें आपके पास बारह सौ रुपया बनता है। सात एक्स आपके पास आ गया जी बारह सौ, सात एक्स आपके पास क्या आ गया जी बारह सौ, एक्स आपके पास आ गया जी बारह सौ बटा सात आ गया। ठीक है जी, आप बारह सौ को सात पे आप डिवाइड कर लें, सात एक बार सात आपके पास पांच बच गए, पचास बन गया, सात सात बार उनचास, फिर आपके पास एक बच गया, आगे चला गया, सात एक बार सात, फिर आपके पास तीन बच गए, इशारिया लगा के फिर आप करें सात चार बार अट्ठाईस, दो बच गए, बीस हो गया, फिर सात सात दो बार चौदह आएगा, छह बच गया, साठ बन जाएगा। मीन के तकरीबन एक सौ इकहत्तर इशारिया चार, एक सौ इकहत्तर इशारिया चार आपके पास एक्स आ रहा है। अब आपके पास ए का शेयर क्या है एक सौ इकहत्तर को तीन से मल्टीप्लाई कर लें और बी का शेयर जो है एक सौ इकहत्तर को चार से मल्टीप्लाई कर लें, ए और बी का दोनों का शेयर आपके पास निकल आएगा। अगला क्वेश्चन है जी मॉडिफाइड रेशोज। मॉडिफाइड रेशोज में क्या कहता है जी, ए रेशो बी छह रेशो फाइव है, three is added to both A and B, what will be the new ratio. I think ये हो गया ऑलरेडी, ये जो पहले वाला क्वेश्चन था ये वही टाइप दोबारा लिखी गई है, तो ये बिल्कुल सेम जो है ना आपके पास है ना, ये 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 वे कांस्टेंट एडिशन, ये वाला जो रेशो थी ना दोनों में आपने एक नंबर को ऐड करके रेशो चेंज हो जाती थी, वो बिल्कुल वही ये मॉडिफाइड रेशो भी वही है। ठीक है, तो टोटल आपके पास आठ टाइप्स ही बनती हैं, एट टाइप ही बनती हैं। एट टाइप्स की रेशोज अगर आप कर लेते हैं तो आपका क्वेश्चन कोई भी रेशो का इंशाअल्लाह ताला स्किप नहीं होगा। ठीक है जी, अब ये प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके पास है जी, ये प्रैक्टिस क्वेश्चन आपने करने हैं, तकरीबन ये आठ दस दस क्वेश्चन है, दस के दस अगर आप कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपका ये रेशो वाला टॉपिक क्लियर हो जाएगा। अगर कोई क्वेश्चन आपका रेशो के मुतालिक ना हो रहा हो, किसी भी बुक पे किसी भी पास पेपर में आपको नजर आए रेशो का क्वेश्चन और आपसे ना हुआ हो, मुझसे शेयर कीजिएगा व्हाट्सएप पे, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको करवा दूंगा। नीचे से भी कोई ना हुआ तो आप जरूर मेरे साथ व्हाट्सएप राब्ता कर लीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको करवा दूंगा। कल हम इंशाअल्लाह हम प्रोपोर्शन को करेंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।